हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PKR electrical engineering channel में। आज हम लोग देखने वाले हैं हरियाणा SSC 2019 का जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल पेपर। हमारा वीडियो आपको अगर पसंद आता है तो हमारे चैनल PKR electrical engineer को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें एंड लाइक करें। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग क्वेश्चन से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 क्या कहता है, if a charge of 20 coulomb passes a given point in a circuit in a time of 1000 millisecond, determine the current in the circuit. यदि 20 कूलाम का आवेश परिपथ में 1000 मिली सेकेंड के समय में किसी भी बिंदु को पार करता है तो परिपथ में धारा का निर्धारण करें। आई का मान निकालना है, चूँकि यहाँ पे क्यू का मान एंड टी का मान दिया हुआ है, आई का मान निकालना है, चूँकि हम लोग जानते हैं दोस्तों क्यू बराबर आई टी होता है। यहाँ पे टी बराबर 1000 मिली सेकेंड, तो टी बराबर आ जाएगा हम लोगों का, मिली सेकेंड को सेकेंड में बदलेंगे तो 1000 into ten to power minus three करेंगे हम लोग, तो टी बराबर आ जाएगा हम लोगों का एक सेकेंड। ठीक है दोस्तों, एंड चूँकि क्यू बराबर 20 कूलाम दिया ही है तो क्यू बराबर आई टी में हम लोग क्यू का मान 20 कूलाम रखेंगे एंड I बराबर टी का मान एक सेकेंड रखेंगे, तो यहाँ से आई बराबर हम लोगों का आ जाएगा 20 एम्पियर। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, 20 एम्पियर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि the current I one four ampere and I three three ampere are entering the node. एक नोड है उसमें I one and I three की करंट जा रही हैं and current I two five ampere I four पूछा है are leaving the node and I two and I four उसको छोड़ रही हैं, तो then the value of current I four, तो उसमें आई फोर का करंट, इसमें के सी एल लगाएंगे हम लोग, चूँकि किसी भी नोड पर मिलने वाली एंड उसको छोड़ के जाने वाली करंट दोनों का योग बराबर होता है। ठीक है दोस्तों, के सी एल होता है किसी भी नोड या जंक्शन पर मिलने वाली मिलने वाली करंट एंड उसको छोड़ के जाने वाली करंटों का एल्जेब्रिक सम बराबर होता है। तो जैसे कि यहाँ पे current I one and I three मिल रही है तो I one and I three तीनों को जोड़ देंगे, दोनों को जोड़ देंगे, I three plus I one मिलने वाली करंट बराबर जाने वाली current I two plus I four. I three का मान तीन एम्पियर एंड I one का मान फोर एम्पियर, तो चार तीन सात हो जाएगा एंड आई टू का मान पाँच एम्पियर दिया हुआ है एंड आई फोर का मान, तो यहाँ से आई फोर का मान हम लोगों का आ जाएगा दो एम्पियर। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर बावन का ऑप्शन हो जाएगा दो एम्पियर, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 54, the crest factor of alternating current is. Crest factor उसको ही हम लोग पीक फैक्टर भी बोलते हैं। तो जो पीक फैक्टर होता है हम लोगों का अल्टरनेटिंग करंट का, वो होता है पीक फैक्टर हम लोगों का जो होता है वो होता है R M S, sorry average maximum value, उसी को पीक वैल्यू कहते हैं हम लोग, मैक्सिमम वैल्यू बटे आर एम एस वैल्यू। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, पीक वैल्यू बटे आर एम एस वैल्यू। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या कह रहे हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा था R M S value of sinusoidal current is. Sinusoidal current की आर एम एस वैल्यू पूछ रहा है। आर एम एस वैल्यू क्या होती है साइनोसॉइडल करंट की? आई आर एम एस बराबर होता है, आई आर एम एस बराबर होता है आई मैक्सिमम बटे रूट टू। तो इसका हम लोग मान निकालेंगे तो इसका मान आता है zero point seven zero seven I max. तो क्वेश्चन नंबर पचपन का आंसर हो जाएगा option number D, zero point seven zero seven I M. ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है if three resistor R one, R two, R three are connected in series across बारह volt battery then the voltage across R two is. मतलब R one, R two, R three तीनों सीरीज में कनेक्टेड हैं अक्रॉस बारह वोल्ट के। हम लोग यहाँ जैसे कनेक्ट कर लें, बारह वोल्ट की बैटरी है एंड ये टू किलो ओम का एंड ये फोर किलो ओम का एंड ये सिक्स किलो ओम का, तीनों रेजिस्टेंस लगे हैं। मान लिया करंट इसमें यहाँ से फ्लो हो रही है, तो पहले तो टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे हम लोग। टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाए, छः चार दस दो बारह, बारह किलो ओम। ठीक है दोस्तों, बारह किलो ओम टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो हम लोग टोटल करंट निकालेंगे, कितनी हो जाएगी, आई बराबर हो जाएगा बारह वोल्ट बटे बारह किलो ओम। किलो ओम मतलब ten to power minus three, sorry sorry ten to power three, minus नहीं होगा। तो आई बराबर हो जाएगा बारह, तो टेन टू पावर थ्री को ऊपर लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, अपॉन पे बारह, बारह से कट जाएगा तो आई बराबर आ जाएगा हम लोगों का ten to power minus three ampere current flow होगी। ठीक है दोस्तों, तो जो पूरा सर्किट सीरीज में है तो सीरीज में करंट का मान समान रहेगा तो समान जाएगी। तो वो पूछ रहा है किसके across, R two, R two के अक्रॉस फोर किलो ओम का रेजिस्टेंस है, तो एंड आर टू को, आर टू का मान फोर किलो ओम है एंड करंट का मान होगा ten to power minus three ampere, जो पूरे सर्किट में समान रहेगी। तो यहाँ से हम लोग आर टू के अक्रॉस वोल्टेज निकाल लेंगे, वी टू हो जाएगा I into R two, I का मान ten to power minus three है and four kilo ohm, four into ten to power three, तो आ जाएगा वी टू बराबर फोर वोल्ट। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा A, four volt. R two के अक्रॉस फोर वोल्ट का वोल्टेज ड्रॉप होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि a Norton's equivalent of a circuit consists of a 4 ampere current source in parallel with a 2 ohm resistor. The Thevenin's equivalent of this circuit is। एक नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट दिया है, उस उसमें फोर एम्पियर का करंट सोर्स है, उसका पैरेलल में टू ओम का रेजिस्टेंस लगा है, तो उसको हम लोगों को थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट में बदलना है। ठीक है दोस्तों, तो Norton circuit theorem, Norton equivalent circuit ऐसे बनता है, एक करंट सोर्स होता है, उसके पैरेलल में एक रजिस्टर लगता है, फोर एम्पियर का करंट सोर्स है एंड टू ओम का रजिस्टर इसके पैरेलल में लगाता है। इसको हम लोग थेवेनिन के अक्रॉस बदल देंगे तो फोर एम्पियर की करंट एंड टू ओम का रेजिस्टेंस है, तो वी का मान निकालेंगे हम लोग। वी मतलब वी टी एच हो जाएगा, ये वी टी एच हो जाएगा फोर इंटू टू बराबर एट वोल्ट। ठीक है दोस्तों, तो थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट में वोल्टेज कितना हो जाएगा, एट वोल्ट, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। ठीक है दोस्तों, और इस, इसका कैसे बनेगा सर्किट थेवेनिन का, एट वोल्ट का हम लोग यहाँ पे वोल्टेज सोर्स लगाएंगे, V T H and two ohm को सीरीज में जोड़ेंगे, ये हो जाएगा टू ओम, ये हो जाएगा थेवेनिन थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा था the resonance frequency of a series resonant circuit. चूँकि जो सीरीज रेजोनेंट सर्किट होता है उसकी रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ये रटने वाला क्वेश्चन है कि रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी जो होती है उसमें उसकी फ्रिक्वेंसी होती है एफ नॉट बराबर वन अपॉन के two pi under root L C. ठीक है दोस्तों, इसका ऑप्शन हो जाएगा option number option number B. अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है in a series R L C circuit R दो सौ ओम, एक्स एल तीन सौ पचास ओम एंड एक्स सी एक सौ पचास ohm, the phase angle phi of the circuit is. इसमें फाई का मान पूछ रहा है कि कितना होगा। चूँकि R L C series circuit है तो सबसे पहले हम लोगों को इसमें जेड का मान निकालेंगे। चूँकि जेड बराबर हम लोग निकालेंगे, जेड बराबर क्या हो जाएगा, जेड बराबर होता है हम लोगों का अंडर रूल के अंदर R square plus XL difference XC, मतलब जो भी बड़ा और इसका होल स्क्वायर जो भी बड़ा होता है उसको छोटे वाले को घटा देते हैं। तो जेड बराबर हम लोगों का आ जाएगा, आर स्क्वायर का मान हो जाएगा 200 का स्क्वायर करेंगे तो इतना आ जाएगा, एंड 350 में से 150 घटाया जाएगा तो कितना आ जाएगा 200, 200 का स्क्वायर ये भी होगा, ये भी 200 का स्क्वायर है। तो यहाँ से जेड, जेड बराबर हम लोगों का आ जाएगा, जेड बराबर हो जाएगा, ये भी 200 का स्क्वायर, ये भी 200 का स्क्वायर, तो 2 इंटू दो सौ का स्क्वायर हो जाएगा। तो इसमें से एक 200 का स्क्वायर बाहर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक 200 बाहर आ गया एंड अंडर रूट के अंदर 2 बचा, तो जेड का मान आ गया हम लोगों का 200 अंडर रूट 2। अब हम लोग जानते हैं R L C series circuit में, ए सी सर्किट में फेज एंगल कैसे निकालते हैं। जो कॉस फाई होता है, कॉस फाई बराबर होता है हम लोगों का, कॉस फाई बराबर होता है आर बाई जेड। तो आर का मान है 200 बटे जेड का मान कितना आया था हम लोगों का 200 अंडर रूट दो सौ, सॉरी दो, तो 200 से 200 कट जाएगा, तो कॉस फाई का मान क्या आ जाएगा वन बाई रूट टू। अब चूँकि कॉस फाई में कॉस के पदों में वन बाई रूट टू मान किसका होता है, कॉस फाई बराबर वन बाई रूट टू को लिख सकते हैं कॉस 45 डिग्री। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से फाई बराबर आ जाएगा 45 डिग्री। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है एक current of 4 ampere flow through a 10 ohm resistor, the energy dissipate in 5 minute is joule. चूँकि इसकी हमें एनर्जी जूल में निकालनी है।
ठीक है दोस्तों, तो एनर्जी बराबर हम लोगों का क्या होता है, एनर्जी बराबर हम लोगों का होता है, एनर्जी बराबर होता है हम लोगों का आई स्क्वायर आर टी। ठीक है दोस्तों, चूँकि टी यहाँ पे जो होता है वो सेकंड में होता है और हमें टाइम दिया है मिनट में, तो इसको हम लोग सेकंड में बदल लेंगे। तो यहाँ पे आई बराबर हम लोगों का हो जाएगा, आई स्क्वायर का आई बराबर फोर एम्पियर है तो आई स्क्वायर का मान हो जाएगा 16 एंड are का मान 10 ओम दिया है तो 10 इंटू फाइव, ये मिनट में है तो इसको सेकंड में बदलेंगे तो 60 का गुणा और कर देंगे हम लोग। ठीक है दोस्तों, तो इसका हम लोग जो प्रोडक्ट निकालेंगे सारे का गुणा हो जाएगा, कितना आ जाएगा 48,000 जूल। ठीक है दोस्तों।